नमस्कार मैं हूं राम्प्रकाश राए राहूल गांदी की भारत जोड़ो यात्रा जब कई राज्यों से होते हुए दिल्ली पहुंची तो दिल्ली पर में लाल के लिए से उन्होंने भाशन दिया अपने भाशन में उन्होंने जिक्र किया गौतम अडानी का मशूर बिजनसमेन एसिया में सबसे अमीर और दुनिया में तीसरे नमबर के अमीर जो है बिजनसमेन के तोर पर गौतम अडानी को जाना जाता है साल 2014 में जबसे केंदर में नरेंदर मोदी के नितरत्तों में भारती जनता पार्टी की सरकार बनी तब से गौतम अडानी और मुकेश अम्मानी पर कई तरीके के अलग-अलग आरूप लगे गौतम अडानी कई सारे सवालों को लेकर के विपक्ष के निसाने पर रहे ना केवल विपक्ष बलकि तमाम जो राजनेतिक विसलेशक हैं जो भारती जनता पार्टी और उसकी विचारधारा से इत्तिफाक नहीं रखते हैं उनके निसाने पर भी गौतम अडानी रहे हैं कई अलग-अलग कारण है उसके पीछे साथी साथ गौतम अडानी पर इस चीश का भी आरूप लगता है कि प्रदार मंत्री नरिंद्र मूदी की जो उनकी खरीबी है उसके चलते प्रदार मंत्री उनके लिए उनको फाइदा पहुँचाने के उद्दे से कई सारी नीतिया बनाते हैं आज इस बात की चर्चा इस लिए फिर से हो रही है कि गौतम अडानी ने बीते दिनों उनके कुछ इंटर्वीव आए मीडिया में जिसको लेकर के वो एक बार फिर सुर्खी में आए वो जो इंटर्वियू थे उस इंटर्वियू में गौतम अडानी ने कही सारी ऐसी बाते कहीं हैं जिनको लेकर के सोशल मीडिया पर चर्चा तेजी से चल रही है। नाम पहुचा और उसके चलते लोगों को गौतम अडानी कौन है ये जानने और समझने का मौका बिला। होती है। इसके अलावा जो चुकि राहूल गांदी अक्सर अपने तमाम भाशनों में वो आरोप लगाते रहते हैं किंद्र की नरेंद्र मोधी सरकार और खुद प्रधानमित्री नरेंद्र मोधी की गौतम अडानी और मुकेश अंबानी से नस्दीकी को लेकर के बार बार वो सवाल उठाते रहते हैं उन पर मजबूती से निसाना साथते हैं कई सारे आरोप लगाते हैं ऐसे में इन सवालों का जो जवाब है वो बहुत महतोपूर हो जाता है। उन्होंने कहा कि जो ये बाते हैं वो अधार ही नहीं इसके अलावा जो भारती जनता पार्टी से उनका उनकी जो नजदीकी है और भाजपा के सरकार पर जो आरोप लगता है कि वो उनका फिवर करके उनने काम दिलाती है ऐसे में इसका भी खुलासा गोतम अडानी ने किया एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि राहुल गांधी भी उनके निवेश की तारीफ कर चुके हैं दरसल ये मामला था कि जो कॉंग्रेस सासित राज्यों में और सथ हजार करोन से ज्यादा का उनका निवेश है उस पर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि उस निवेश को लेकर के राहुल गांधी भी अडानी क्रूप की तारीफ करते हैं और राहुल गांधी भी इस मामले में निवेश के मामले में गौतम अडानी की तारीफ करते हैं तो यसे में राहुल गांधी की खिलाफत से उन्होंने इंकार किया उन्होंने कहा कि जो है वो हमारे सवालों के जवाब में गौत्ब अडानी ने कहा है कि जो नरेंदर मोधि से नजदीकियों की बात है तो नरेंदर मोधुझी जिसे कोई भी ज हूँ आप निजी मदद नहीं ले सकते हैं भले ही कितनी भी बात कहिए साती सात उन्होंने ये भी कहा कि वो गर्व से ये बात कहते हैं कि जूकर नरेनरमुदी गुजरात के मुख्यमंतरी रहें लंबे समय तक और उनके संबंद उनसे अच्छे रहे हैं ये बात भी उन्होंने स्विकार की और साथी साथ उन्होंने कहा कि आप उनसे निजीव मदद नहीं ले सकते हैं कियों उनसे नीत e達i से जुड़ी हुई बातें कह सकते हैं तो यह जो बाते हैं गौतमडाणी का जो इंटर्वीव है इंटर्वीव में दिये गए यह जवाब है वे शोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहे हैं। शोशल मीडिया प्रकूर उनके समर्थन में आ रहे हैं वह इनके आप सवाल भी उठा रहे हैं। ऐसे में जो ये तमाम सारे आरूप गौतम अडानी के उपर हैं, जो चाहे वो बक्षी दलों के दारा लगाये जाते हो या तमाम लोगों के द्वारा, उन्होंने साथ-साथ जो रिष्टे हैं दोनों दलों से उस पर भी उन्होंने बात कह दी, उन्होंने साफ-साफ जो कॉंग्रेस सासित राज्य हैं उनमें जो निवेश हैं 68000 करोन रुपए का उस पर बात करते हुए गौतम अडानी ने कॉंग्रेस के साथ भी अपने रिष्टों की बात को पुखता करने की कोशिश की अब ये माना जा रहा है कि ये जो पूरा इंटरव्यू है चुकि पिछले कुछ दिनों से लगातार उनके इंटरव्यू अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पर देखने को मिल रहा है तो कहीं अब ये सवाल भी उटने लगा है कि क्या राहूल के जो आरोप है उसी के चलते अडानी को सफाई देने के लिए मीडिया में आना पड़ा अडानी अपनी सफ को कि संबन्द में या किसी और राजनेतिक समीकरण को साधने के लिए इस तरीके के इंटरव्यू प्लान किये गए हो ये तो अडानी ही जानते होंगे या फिर जानती होगी अगर जो भी राजनेतिक-दलों की जो सियासी समीकरण है या जो उनके एडवाईजर है वो लोग पार्टी के साथ भी अडानी के संबंद रहे हैं चुकि वो पहले के समय में भी तमाम प्रदान मंत्रियों का नाम लेते रहे हैं इसके लावा वीते दिनों अशुक गहलोत के साथ राजस्थान में उनके एक फोटो खूब वाइरल हुई थी जिसमें अशुक गहलोत और गौत उद्योगपती या अधिकतर उद्योगपतियों को लेकर के अधिकतर राजनेतिक पार्टियों से भी उठाया जा सकता है बने रही हमारे साथ धन्यवाद